वेलो ट्रेडर्स वेलकॉम टू माई यूटूब चनल आज हम बात करने वाले हैं इंडिया बॉल्स हाउजिंग फाइनांस के बारे में और हम बात करेंगे आरबीयल बैंक के बारे में आज हमें आरबीयल बैंक में भी तक्रीबन चार परसंट से ज्यादा की तेजी देखनों को मिली और इंडिया बॉल्स हाउजिंग फाइनांस की बात करें तो उसमें भी हमें तक्रीबन तीन परसंट के आसपास के तेजी के साथ हमें क्लोजिंग देखनों को मिली थी तो यह तेजी कब तक बरकरार रहेगी इन दोनों स्टॉक में और कल के दिन के लिए क्या लेव क्या लेवल और टार्गेट आ सकते उससे पहले हम आज के कारोबार की डिटेल देख लेते हैं और क्या डिलेवरेबल परसंटेज हमें देखनों को मिलते हैं उसके उपर हमें अपनी नजर बना रहे ताकि हमें कल के दिन के लिए थोड़ा समझने में आसानी रहे लेवल और शिपर के विटेज की बात करें आज के दिन लोगाते हैं फाइनस में में अमयोंद देखने को मिली और आज के दिन जो में ओपनिग देखने को मिली और कि तो यहांते लिए gap of opening देखने को मिली थी, और अगर हम high की बात करें, तो जो high हमें देखने को मिला आज, वो 194.50 का high देखने को मिला और low बनाया था 186.00 तो दोस्तों अगर हम closing की बात करें, तो closing हमें याँ पर देखने को मिल रही है 190.35 हम् 될 Jest कि बात करें तो कुछ खास delivery हमें देखने को नहीं मिल रही है दोस्तों अगर ज्यादा delivery रहती है दोस्तों तकरिबन 40% 50% के आसपास की delivery रहती है तो हम कहीं सकते हैं कि कहीं ना कहीं हमें तेशी देखने को मिल सकती है कल के दिन के लिए लेकिन कुछ खास delivery देखने को नहीं मिल पाएंगी तो चार्ट के उपर ही पता चलेगा कि क्या चार्ट दिखा रहा है और क्या हमें देखने को मिलता है कल के दिन के लिए और अगर हम अर्बीयल बैंक की बात करें तो उसमें जो डिलेवरेबल परसेंटेज हमें देखने को मिल रहा है उसके बारे में हम एक नजर बना लेते हैं तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं अगर अर्बीयल बैंक के कारोबार की डिटेल्स की बात करें तो अर्बीयल बैंक में 172.10 पर हमें gap of opening देखने को मिली और high बनाया था 177.20 का low बनाया 171.55 का और जो closing देखने को मिली और 174.95 पर closing देखने को मिली और deliverable percentage की बात करें तो delivery भी हमें आरवियल बैंक में भी कुछ खास delivery देखने को नहीं मिली आप देख सकते हैं तकरीबन 16% के आसपास की हमें यहां पर delivery देखने को मिली है तो delivery कुछ ज्यादा उठाई नहीं जा रही है तो कह सकते हैं कि इसके चलते भी हमें काफी कम चांची से दोस्तों ऐसा मैं बिल्कुल guarantee नहीं दे रहा हूं कि कल तेजी देखने को नहीं मिलेगी deliverable percentage कम है उसके लिए guarantee किसी भी बात की नहीं होती है दोस्तों stock market में संभावना की बात हो सकती है मैं आपको संभावना की बात कर रहा हूं कि delivery यहां पर मुझे कम देखने को मिल रही है जिसके चलते हमें कल के दिन ऐ तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों इंट्राडे अगर करते हो तो अब दोस्तों अब हम सिधा चार्ट के उपर जाते हैं और देखते हैं कि क्या level or target हम कल को देखने को मिल सकते हैं तो दोस्तों वीडियो में बने रहा है तो दोस्तों मैंने यहां पर इंड हम सपोर्ट की बात करें तो काफी स्पोर्ट समें मिल रहा है 180 फे 111 पे अच्छा सपोर्ट से और रहाँ देखोगे तो पहले भी अक बार यहां पर ट्राइब कर रहा था इंडियाबू स्टी फाइन 155 से उपर निकलने का लेकिन यहां पे देख सकते हैं सेलर ने अपना प की लेकिन आप देख सकते 195 पे सेलिंग का प्रेशर देखने को मिला तो कहीं ना कहीं 195 पे कह शकता है के सेलर्स बेठे हैं सेलिंग कर रहे हैं और 180 पे बायर्स बेठे हैं जो बाइंग कर रहा है तो अगर दोस्तों कल के दिन के लिए वोल्यूम के साथ ब्रेक करता है 195 का लेवल्स तो फिर आप यहां पर फ्रेश बाइंग कर सकते हैं इंट्राडे भी कर सकते हैं वह भी ट्रोपलोस के साथ आप 195 के उपर निकलता है 15 मिनिट के टाइम फ्रेम पे अगर 15 मिनिट के टाइम फ्रेम पे अगर क्लोजिंग देता है 195 के लेवल के उपर तो फिर आप यहां पर इंट्राडे में पोजिशन बना सकते हैं और तक्रीबन 200 रुपे से भी उपर का आप टार्गेट लगा सकते दोस्तों दोस्तों पांच 210 तक भी जाने की चांसिस है काफी लेकिन अगर वोल्यूम के साथ ब्रेक करता है तो दोस्तों शब्दों पर धियान दीजिए दोस्तों मैं यहां पर बोल रहा हूं वोल्यूम के साथ ब्रेक करता है तो काफी हाई चांस होगा 210 तक भी जा सकता है लेकिन वोल्यूम आना बहुती बड़ी बात है और इस रजिस्टन्स को ब्रेक करने के लिए वोल्यूम तो चाहिए ही चाहिए दोस्तों और निचे के लेवल के बात करें तो सपोर्ट यहां पर देख सकते हैं अगर इस सपर्ट को भी अगर ब्रेक करना है इंडियावूल हाउजिंग फाइनस को तो यहां पर भी वोल्यूम चाहिए दोस्तों और 15 मिनिट के टाइम फ्रेम पर अगर निचे की लेवल्स पर क्रोजिंग देता है तो फिर यहां पर आप शोट सेलिंग कर सकते हैं और आपका टार्गेट 180 का रख सकते हैं और उपर के लेवल पर निकलता है 195 के उपर निकलता है जैसा मैं आपको बदाया 195 पर जो स्ट्रॉंग रजिस्टन्स है इसको ब्रेक करके उपर के लेवल पर निकलता है और 15 मिनिट के टाइम फ्रेम पर सेस्टेन भी रह यहाई चांस होगा 210 तक भी जा सकता है तो इंडियावल्स को आप अपनी नजर में बनाए रख सकते हैं और जो भी डिसीजन लोगे दोस्तों आपका ही होगा प्रोफिट होगा या लॉस होगा तो आपका इंडियावल्स हाउजिंग फाइनांस में कल का ट्रेडिंग अच्छ यहाँ पर मैंने कुछ लाइन भी ट्रो करके रखिये और यहाँ पर मैंने लेवल्स भी आइडिंटिफाइए करके रखे जिसके माद्य हम से जानने की कोशिश करेंगे कि कल के दिन के लिए इंट्राडे में हम कहां पर पोजिशन बना सकते हैं और कहां पर अपना टार्गे में देखने को मिल रहा है और एक सो सतर के लेवल पर अभी यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिल रहा है मैं थोड़ा जूम करके आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर देख सकते एक सब्सक्राइब करने के बात कर तो आज एक गप ऑप अपनिंग हुआ था और यहाँ पर सकता है दोस्तों यहाँ पर संभावना है किसी भी बात की कोई गैरंटी नहीं है शब्दों पर ध्यान दीजिए दोस्तों इस ट्रेड लाइन को टच करने के बाद काफी हाई चांस है कि निच्ची के लेवल पर लुड़कता है तो यहाँ पर अपने इंट्राडे के लिए बना सकते और आपका टारगेट रहेगा एक सौ 70 के लिए अर आपका तोप लोस्त लगएक ओ आप युद्ख तो फ्रत के लेवल पर लगा सकते हैं थकलिए 159 के लिए पर लिए लगा सकते लेकिन फुस्त ज्यादा उपर के लेवल पर निकलता है इसी ट्रेड लाइन को अगर ब्रेक करता है वोल्यूम के साथ सब्दों पर धियान दीजिए दोस्यों मैंने बोला वोल्यूम के साथ अगर इस ट्रेड लाइन को ब्रेक करता है तो हमें 185 के लेवल पर भी ट्रेड करता हो देखने को मिल सकता है लोवर एंड लो बना रहा है दोस्तों लेकिन इस ट्रेड लैंड को अगर ब्रेक करता है यहां पर वोल्यूम के साथ तो फिर एक अपसाइड मुमेंटम दिखा सकता है दोस्तों संभावना है इसी बात के हैं तो इन लेवल्स को आप अपनी नजर में बनाए रख सकते हैं दो दोस्तों हम यह जो एनालिसी करते है लिए अनालिसी करते है वह जिरोदा के प्लेटफॉम पे एनालिसी करते है ट्रेडिंग भी चांप forms पर आप सबको पेता होगा की जिरोदा इंडिया का नंबर वन ब्रोक्रेजों में से एक है चार्ज काफीझ है और यूज लोई जिट दोस्तों अगर आप झिरोता में अपना अकाउंट अमारी लिंक ठूपन कराएंगे अगर अपने वाले कुछ दिन के बाद आपना एक टेली ग्राम चैनल बनाएंगे उसमें आपको डेली बेसिस पे इंट्राद में इंड़ाइंगे वेडि़िव वेड़के रहां तरहish को का और यह सब एडवाइस चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा वहां से आप अपना एकाउंट ओपन करवाए दोस्तो जिरोधा के थ्रू और बाद में हम आपको अपने पेड़ ग्रूप में भी एड़ करेंगे दोस्तों तो इस वीडियो में इतन झाल कर दोस्तों और खूब अच्वाइस वीडियो शबिछाओ कर दोस्तों अपने जाएगा जाएगा नटीए में खेड़ पनागे वीडियो में अपनें जाएगा योईवादक्रिप्स के अजिए में इताल